नमसकार साथियों, आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में साथियों अपने जो खेत की वीडियो है काफी दिन होगे आने रहे थी क्योंकि हम गए हुए थे केदारनाथ, केदारनाथ आते ही देखे हैं खेत में हमारे चर रही है प्यांज की हरवेस्टिング प्याज बिल्कुल त्यार हो चुका है देख सकते हैं प्याज का डेहर लगा दिया है उखाड करके च्छाया में यह पेड़ है बकायन का बकायन के पेड़ के निचे च्छाया में उखाड उखाड के डार रहे हैं एक बार उखाड देंगे फिर इसको दराती से ना इसका जो प्रतना होता है यह वड़ा अलग कर देंगे और प्याज इसकी अलग हो जाएगी वड़ी तो इसके द्रात्ती से अलग करना पड़ता है और सोख भी गया है ओदेख सकते हैं साइज बहुत अच्छा इसका प्याज का और कलर देखिए जो चमक है ना वह बहुत थी बहत्री न समख है कोमेंट करके बताओ कैसी है अब इसको आज ही हार्वेस्टिंग शुरू हुई है वहाँ पर आपको दिखाते हैं कैसे इसके हार्वेस्टिंग की जाती है जो खुरूपी ओते ना खुरूपी जो खुरूपी से निच्चे से खाड़ना पड़ता है इसकार से यह सारी प्यांज है यह देखो तने बिल्कुल सोक चुके हैं खुरूपी से खोद खोद करके निकालने पड़ती है और प्यांज को लगाए हुए लगबग साड़े पांच महेने के आसपास हो गए हैं पहले भी आपने इस खेत की वीडियो देखियोगी जब प्यांज को लगाया जा रहा था तब भी हमने वीडियो बनाए थी बीच में जो बिच की खात पानी डालते थे बीच-बीच में हम इसको दिखाते थे तो आपने वीडियो नहीं देखिए तो सुनिल वर्मा एच्शार पर जाकर इसकी पुरानी वीडियो भी देख सकते हैं कि प्यांज को कैसे लगाया जाता है क्या इसकी दवाई पानी इसके इंदर डाला जाता ह कैसे इसके जो खते हैं जमीन हैं वो कैसे त्यायर किया जाती है सारा कुछ सुनील वरमाइचार पर फेस्बूक और यूटूब पर डला हुआ आप भी जाकर देख सकते हैं कि और खुर्पियों से क्योंकि दोफैर को दूप हो जाती है तो सुबह सुबह जल्दी उखाड करके वहां डेर लगा देंगे ठाया में और देशी प्याज है लगबग तीन चे च्यार दिन में सारी आर्वेस्टिंग होई जाएगी यह देखिए बहुती बहतरी और बात करें भाव की देखते हैं कितना उत्पादन निकलता है उत्पादन तो बहुती बेस्ट है बात करते हैं भाव की हासी की जो सबजिमंडी है ना प्याज का जो भाव अभी चला हुआ करंट में 18 रुपे किलो से लेकर 20 रुपे किलो 22 रुपे किलो 23 रुपे किलो तक हासी की सबजिमंडी में प्याज अभी बिक रहा है आपकी सबजिमंडी में प्याज क्या भाव बिक रहा है एक बार कॉमेट करके हमें जरूर बताएं